नमस्कार दोस्तों मैं हूं आमेर और आप सीख रहे हैं Photoshop का Complete Course वे भी Certificate के साथ अगर आपको नहीं पता कि ये Photoshop Course करने के बाद आपको Certificate कैसे मिलने वाला है तो Certificate कैसे मिलेगा इस चीज का जो वीडियो है उसका लिंक हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको दे दिया है आप उस वीडियो को जा करके जरूर देखिएगा और साथी साथ आप इस वीडियो को अभी के अभी लाइक कर दीजे और अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और अपने दोस्तों में इस course को जरूर से शेयर करिएगा तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं तो स्टूरिट्स जैसा कि आप सभी को पता होगा लास्ट वीडियो के अंदर हम लोगोंने फोटो का साइज छोटा करना, बड़ा करना, उसको एक जगा से दूसरी जगा मूव करना यह सारी चीजे हमने सीखी थी अब आज कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको थोड़ा shapes के बारे में बताने वाला हूँ Photoshop के अंदर तो आप जो shapes को बनाना सीखेंगे, वो सब किस पे सीखेंगे, एक new photo के उपर तो अभी आपको यहाँ पे क्या करना होगा, एक नया photo लेना होगा, ठीक है तो यहाँ पे हम जो photo click होता है, वो वाली photo नहीं लेंगे, हम यहाँ से खुद से एक photo create करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे simple file में चाके new वाल जो आप देख रहे हैं option, simply आपको इस पे click कर लेना है और यहाँ पे जो आप photo ले रहे हैं नया, उसका size आप यहाँ पे set कर देंगे और ok कर देंगे, तो वो photo आपका बन जाएगा, ठीक है, तो फिलहाल मैं यहाँ यहाँ इसे पूरा full screen में कर लेना है, ठीक है, और आपको यह बात तो पता ही होगी कि आप किस तरीक से image को छोटा या बड़ा कर सकते हैं, जैसे control plus करेंगे तो zoom in और control minus करेंगे तो zoom out, ठीक है, तो मैं यहाँ थोड़ा से जूम कर लेता हूँ, अब यहाँ पर आप इसमें shapes बनाएंगे कैसे जरा उसको देखिए, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, यह आपको एक shapes वाला और rectangle, यह है आपका rounded rectangle, यह है आपका ellipse tool, जिससे कि हम circle बना सकते हैं, यह आपका polygonal tool, line अगर draw करनी है तो line tool, और भी यहाँ पर custom shapes में अगर आप जाते हैं, तो यहाँ पर आपको custom shapes आपको देखने को मिलती है, जिसे मैं इसको select करता हूँ, यहाँ पर देखिए, आपको choose करता हूँ, और यहाँ पर draw करके आपको दिखाता हूँ, तो देखिए, मैंने rectangle लिया और कुछ इस तरह किसी यहाँ इसे draw कर लिया, ठीक है, इसके अंदर देखो कौन सा by default color आया है, black color, शायद आप जिब rectangle बनाए अपने photoshop में, तो शायद कोई और color आ सकता है, maybe, या फिर white ही color आये, ठीक है, तो अब यह सीखिए, जो आपने यहाँ पर rectangle बनाया है, इसके अंदर आप color fill कैसे करेंगे, तो देखिए, जब आप यह rectangle बना लेंगे, तो यहाँ पर आपको color एक option मिलेगा, simple इस पर आपको click करना होगा, और यहाँ से आप जो color choose करना चाहते हैं, वो color यहाँ से ऐसे choose कर सकते हैं, देखिए, ठीक है, blue color आगया, simple okay कर दीजे, तो देखिए, इसमें blue color इस तरीक से fill हो जाएगा, ठीक है, और आगर आप चाहें, तो इसके अंदर color वगेरा जो fill हो रहा है, वो यहाँ से भी कर सकते हैं, layer के मादिया हम से देखना है, यह layer आपको open हो जाएगा, यहाँ पर, simple आपको जो color choose करना है, वो choose करके, okay कर दीजे, तो यहाँ से भी color change हो जाएगा, और यहाँ से भी color आपका change हो जाएगा, ठीक है, तो उमीद करता हूँ, यह चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है, अब ज़र देखिए, यहाँ पर ellipse tool कैस किस तरीके से बनने लग जाएगा, ठीक है, अब देखिए, इसके अंदर भी पहले वाला color ही यहाँ पर आ गया, आप change करना चाहते हैं, तो simply यहाँ से color is कर सकते हैं, ठीक है, तो उमीद करता हूँ कि आपको यह चीज़ समझ में आ गई होगी, किस तरीके से आप Photoshop के अंदर shapes को बना सकते हैं, ठीक है, अब इस shapes की outline के उपर जरह हम अब काम करते हैं, ठीक है, और मैं आपको क्यों सिखा रहा हूँ, यहाँ पर Photoshop के अंदर shapes बनाना, जरह उसको समझिए, आपको last video में मैंने बोला था, collage बनाने के लिए, याद होगा आपको, तो जितने भी आपके collage होते हैं, वो किसमें होते हैं, shapes के अंदर होते हैं, ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले shape बनाना सीखेंगे, और उसी shape के अंदर photo को fill करना भी सीखेंगे, ठीक है, तो इसी वज़े से मैं आपको यहाँ पर shapes के बारे में बता रहा हूँ, ठीक है, तो चलिए इसकी outline पे हम काम करने की बात कर दे थे तो इसमें हम outline कैसे डाल सकते हैं जरा उसको समझिएगा तो यहाँ पे देखिए आपको एक tool मिलेगा यहाँ पे क्या है यह देखिए add a layer style यह tool है layer style वाला यहाँ पे नीचे layer के अंदर देख लीचे तो simple आप जिस shape के उपर outline देना चाहते उस shape को आप यहाँ से select कर लेंगे layer के मादी हम से ठीक है इसको करता हूं तो यह select हो गया इसको करता हो तो यह select हो गया चलिए इसी पे मैं outline देखे आपको दिखाता हूं select कर लिए इसको simple आपको क्या करना है यहाँ पे layer style पे क्लिक करना है और यहां देखिए आपको एक option मिलेगा किस नाम से इस ट्रोक के नाम से आपको option देखने को मिल जाएगा simple आपको क्या करना है इस पर क्लिक कर लेना है जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए layer style कुछ इस तरीके से जो by default option से वो open हो जाएगा और यहां पर देखिए stroke चेक हो गया है और यहां देखिए color कौन से select हो रखा है red color का तो जर देखिए यहां पर इस shape के side में आपको red color इस तरीक से देखने को मिल रहा होगा मैं चाहता हूँ black color देना तो इस पर क्लिक करेंगे आप outline का color यहां से चेंज कर सकते हैं देखिए चेंज हो गया आपका outline आपने डाली है stroke जो डाला है वो कितना आप उसका size रखना चाहते वो यहां पर इस तरीक से define कर सकते हैं वो कौन सा stroke है outside stroke है outside का मतलब आपके shape के बाहर stroke बढ़ रहा है ठीक है मतलब आपके shape के जो बाहर side में outside के अंदर यह stroke जो है आपका outline जो है वो यहां पर आ रहा है मैं चाहता हूँ इस shape के अंदर आए तो आप यहां पर इसकी position देखते हैं next option यहां से चेंज कर सकते हैं इंसाइड कर देंगे तो यह अंदर की तरफ से आपको outline देखने को मिल जाएगी center करेंगे तो क्या होगा आधा बाहर आएगा और आधा अंदर आएगा जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं तो आप जैसा चाहते हैं stroke रखना आप वैसा इसमें दे सकते हैं मैं inside रखना चाहता हूँ तो inside select कर लूँगा तो यह अंदर की side में आपको इस तरीक से stroke देखने तो simple क्या होगा यह इस तरीक से आपको दिखने लग जाएगा अब मैं चाहता हूँ यही same to same outline इस पर भी हो जाए तो आपको इसे यहां से select करना होगा और यहां पर stroke पर click करना होगा और फिर से इसमें आप लगा दीजे मैं color choose कर लेता हूँ black color size मैं अपने हिसाप से इसमें same stroke इसमें भी लग चुका है तो यहां पर याद रखिएगा Photoshop के अंदर जो आप outline लगाते हैं इसको हम क्या कहते हैं stroke तो अब यहां पर समझे है यहां पर आपने shapes बना लिया shapes में color fill करना सीख लिया shapes में आपने outline लगाना सीख लिया मैं चाहता हूँ इस shape को move करना तो कैसे हो होगा move तो यह देखिए move tool देख रहे हैं इसी move tools ही आप इसे move कर पाएंगे ठीक है तो मैं इसको select कर लेता हूँ और देखिए अभी यहां पर कौन सी layer select हो रखे है यह वाली तो अब इसी को पकड़ के move कर सकते हैं ना कि इसको पकड़ के देखिए इसको मैं पकड़ रहा अब जाके select हो रहा है तो आप क्या करिए एक technique है आप simple जिसको select करना चाहते है right click करिए और यहां पर option सबसे उपर आ जाएगा उसी नाम का click कर दीजे shape 1 को अब यह देखिए select हो गया इसको करना है तो right click कर यह shape 2 पर यह select हो गया तो आप इस तरीके से भी अपनी shapes को select कर सकते हैं अब जाए यहां पर सीखे जो आपने shapes बनाई है इसका size आप छोटा बड़ा कैसे कर सकते हैं तो जैसे कि आपको पता ही होगा photo के अंदर उसका size अगर हमें छोटा बड़ा करना होता था तो हम क्या करते थे transformation का use करते थे जिसकी shortcut की क्या थी control T और यहां पर भी आपको क् simple है आप इसे छोटा और बड़ा इस तरीक से कर सकते हैं ठीक है यह देखे जितना बड़ा करना है जितना पिछकाना है पिछका सकते हैं लेकिन अगर आप चाहते हैं कि exact जैसा circle है वैसा ही बड़ा हो तो shift के साथ use करिएगा shift दबा कर रखेंगे तो एकदम perfect यह आपका बड हो चुका है ठीक है तो उमीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि आप किस तरीके से shapes बनाएंगे किस तरीके से shapes में color fill करेंगे किस तरीके से outline लगाएंगे ठीक है तो चलिए अब एक छोटी सी चीज और भी सीख लीजे जो कि आपके collage को बनाने में बहुत ही ज्या किया है लेकिन मैं चाहता हूँ इस shape के अंदर आप किसी photo को fill करें तो वह कैसे होगा ठीक है तो simple है पहले तो आपको फोटो open करनी होगी तो file में चाहता हूँ open पे click करता हूँ और यहां से यह वाली photo देख रहे है simple इसको मैं यहां से open कर लेता हूँ ठीक है तो देखिए open ह अब मैं क्या करना होगा इस photo को मेरे इस photo के अंदर पहले insert करना होगा डालना होगा तो वह कैसे डालेंगे simple है इसको आप move tool select करिएगा ठीक है और इसे drag and drop ऐसे उठा की इसमें डाल दीजेगा तो देखिए इसके अंदर यह photo आ गया ठीक है अब इसे आप ऐसे zoom कर लिजे ब होगा ठीक है आप चाहते है फोटो छोटा करना तो आपको पता ही है ctrl T बटन दबाएंगे और shift के साथ छोटा करेंगे तो perfect छोटा हो जाएगा ठीक है और इसे check कर दीजेगा अब मैं चाहता हूँ यह वाली photo इस circle के अंदर ऐसे fit आज है अब यह कैसे होगा जो उसको समझ इस circle के ठीक ऊपर रखना होगा अगर आप चाहते हैं इस photo को इस वाली shape में डालना तो simple आपको इस photo को किसके ऊपर रखना होगा यहां पर इसके ऊपर रखना होगा तो समझे आप यहां पर मेरे कहने का मतलब क्या है कि जिस photo को जिस shape के अंदर डालना है वो photo उस shape के ऊपर ह रहनी चाहिए, जैसे कि यहां पर layer में आप देख सकते हैं, मैंने आपको करके दिखाया है, ठीक है, आप simple photo को उपर नीचे इस तरीके से कर सकते हैं, इसकी shortcut की भी होती है, control के साथ आप open bracket और close bracket करेंगे, तो इससे आपका यह जो photo है layer का, यह उपर नीचे हो जाता है, ठीक है और इसके उपर ठीक तरीके से ऐसे रख देता हूँ, ठीक है, अब simple करना क्या है, आपको यहां पर clipping mask का use करना है, इस photo को circle के अंदर डालने के लिए, तो यहां पर मैं clipping mask की shortcut की आपको बता रहा हूँ, simple, देखिए, क्या है, control, alt, g, ठीक है, जैसे ही आप control, alt, g बटन तो देखिए, यह photo कहां चली गई, आपके इस circle के अंदर, यहां पर देखिए, आपको arrow भी छोटा सा यहां पर देखने को मिल रहा होगा, ठीक है, तो उमीद करता हूँ, समझ में आ गया, ठीक है, अगर आप इसे थोड़ा move वगरा करना चाहते हैं, तो simple click करके, ऐसे move वग आपने इस layer को इस circle से attach करना होगा, attach करने के लिए simple देखिए, यहां पर click करेंगे, तो यह attach हो गया है, अब simple आप इसे move करिए, तो यह आपका photo के साथ circle भी move होगा, लेकिन से photo move करवानी हैं आपको, तो इसकी attachment हटाईए, और फिर photo को select करके, आप इसे जैसा चाहें, वैसा move कर सकते हैं, छोटा बड़ा करना चाहें, तो वही control T बटन दबा कर, छोटा बड़ा इस तरीक से आप कर सकते हैं, इसमें कोई भी problem वाली बात नहीं है, तो देखिए, यहां पर हो गया, तो आपको समझ में आ गया होगा, कि किस तरीके से आप यहां पे shapes create करेंगे, shapes में कैस color fill करेंगे, shapes में किस तरीके से आप photo को fill करेंगे, और कैसे outline लगाएंगे, ठीक है, जब इतना हो ही गया है, तो एक चीज मैं और भी आपको बता देता हूँ, वो भी बहुत ही interesting है, आप इसके पीछे drop shadow का use कर सकते हैं, shadow लाने के लिए, ठीक है, अब वो कैसे होगा, ज़र shadow एक option मिलेगा, simple आपको इस पर click कर लेना है, जैसे ही click करेंगे, तो देखिएगा, इसके अंदर by default आपको कुछ shadow देखने को मिल जाएगा, ठीक है, यहाँ पर shadow का size वगएर अगर बढ़ाना चाहें, तो इस तरीक से बढ़ा सकते हैं, देखिए, इसमें आपको shadow देखने को इस तरीक से मिल रहा है, ठीक है, यहाँ पर इस shadow का distance वगएर आप बढ़ाना चाहें, तो distance बढ़ा सकते हैं, कम करके देख सकते हैं, ठीक है, spread में क्या होगा, कितनी दूर तक फैले, कुछ इस तरीके से देखो, जितना dark करना चाहें, यहाँ से होगा, size बढ़ाना है, तो ऐ देखे, मैं अभी उसको कम ज्यादा कर रहा था, तब तक में वो अपने आप ही hide हो गया, अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा हो, तो simple आप क्या करिएगा, इसे minimize करके, face से maximize कर लिजएगा, तो यह option आपको देखने को face से मिल जाएगा, ठीक है, तो simple देखे, यहाँ पर shadow भी आ जो भी कुछ आपको करवाया है, वो सही से समझ में आ गया होगा, अब इन ही सब चीजों के माध्यम से, अब आप क्या कर सकते हैं, एक बहुत ही अच्छा design का जो collage है, उसे create करके बना सकते हैं, तो चलिए, मिलते हैं अब next video में, so thanks for watching our video, have a nice day!